सबसे पहले आप सभी दर्शकों को मेरा प्रणाम। आज हम बात करेंगे 2007-8 में हुए स्टॉक मार्केट क्रैश के दौरान बहुत ही मोटी कमाई करने वाले एक ऐसे व्यक्ति की जिसने रियल एस्टेट मार्केट में फैले इस भ्रम को तोड़ दिया कि रियल एस्टेट प्रॉपर्टीज़ की कीमतें कभी घट नहीं सकती। जिस क्रैश के दौरान लीमन ब्रदर्स जैसे बड़े-बड़े दिग्गज फाइनेंशियल फर्म भी डूब गए, वहीं उसके विपरीत इस व्यक्ति ने बहुत ही ज़्यादा पैसे बनाए। शेयर मार्केट की दुनिया में बहुत ही जाना माना नाम है John Paulson. जॉन ने फाइनेंशियल और इकोनॉमिक्स में एजुकेशन लेने के लिए रिकॉग्नाइज्ड न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी के college of business and public administration में पढ़ाई पूरी की और मार्केट के और भी डिटेल स्टडी के लिए बाद में हार्वर्ड बिजनेस स्कूल चले गए। 2000 के दशक की शुरुआत में जब यूएस रियल एस्टेट मार्केट फल फूल रहा था तो उस समय जॉन ने एक सस्पिशियस एक्टिविटी देखी। उन्होंने मॉर्गेज इंडस्ट्रीज में एक लूप होल को देखा। मॉर्गेज इंडस्ट्रीज को आसान भाषा में कहें तो रियल एस्टेट को खरीदने वालों को पैसे उधार में देने वाली कंपनी। खैर, आइए आते हैं वापस टॉपिक पर। जॉन ने मार्केट के इस नेगेटिव सेंटिमेंट्स से प्रॉफिट बनाने के अवसर को पहचाना, यह मानते हुए कि रियल एस्टेट का ये बिजनेस बहुत बड़े लॉस में जाने वाला है। शेयर मार्केट की भाषा में जिसे मार्केट बबल भी कहा जाता है, वो फटने वाला था। उन्होंने सावधानीपूर्वक डिफरेंट फाइनेंशियल रिसोर्सेज जैसे मॉर्गेज बैक्ड सिक्योरिटीज, जिसे शॉर्ट में हम लोग एमबीएस के नाम से जानते हैं, और क्रेडिट डिफॉल्ट स्वैप्स पर शोध किया। अगर आप सीडीएस नहीं समझते हैं तो कमेंट करें, हम आपके लिए एक शॉर्ट वीडियो बनाकर लाएंगे इसे समझाने के लिए। John Paulson ने 1994 में paulson and company नामक अपना खुद का हेज फंड स्थापित किया। जॉन ने मॉर्गेज बैक्ड सिक्योरिटीज को कम बेचकर रियल एस्टेट मार्केट के अगेंस्ट दांव लगाने का फैसला लिया, इस विश्वास के साथ कि मार्केट बबल के फूटते ही बाजार नीचे गिर जाएगा, जिसे शेयर मार्केट की भाषा में बियरिश मोमेंटम भी कहा जाता है। 2007 में जैसे ही यूएस में housing market मॉर्गेज डिफॉल्ट की वजह से गिरना शुरू हो गया, जॉन की भविष्यवाणी एक वास्तविकता बन गई। हाउसिंग बबल फट गया, जिससे डिजास्टर की तरह financial crisis हो गया। हालांकि जॉन का हेज फंड फलता फूलता रहा, जबकि बाकी सभी लड़खड़ा गए। जॉन की हेज फंड कंपनी ने सिर्फ अकेले ही 2007 में 15 BILLION डॉलर का मुनाफा कमाया, जिसकी वजह से जॉन को इतिहास के सबसे सफल ट्रेडर्स में से एक माना जाने लगा। उन्होंने gold और बैंकिंग सेक्टर सहित कई क्षेत्रों पर इन्वेस्टमेंट करके अपने पोर्टफोलियो में डाइवर्सिटी लाई। हालांकि बाद के वर्षों में जॉन को उनके फिलांथ्रोपिस्ट एफर्ट्स के लिए भी जाना जाने लगा।
आशा करता हूं कि आप सभी को फाइनेंशियल वर्ल्ड से रिलेटेड ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अपने विचारों को मुझसे शेयर करने के लिए कमेंट करें और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके आने वाले नए इंटरेस्टिंग वीडियोस की अपडेट्स लेते रहें। आपका कीमती समय देने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।